ही फ्रेंट्स का वीइडियो है फोर इंपोर्टेंट सप्लिमेंट फॉर स्ट्रेंग trafficking ये चारो सप्लिमेंट इन डिसपेंसिबल है अगर आपको आपका पावर बढ़ा रहे हैं आपकी स्टेंग्ड बढ़ानी है तो यह चारो इस ब्लेमेंट जो है कि ये हेल्प करेंगे आपके कार्णोसीन लेवल्स को बढ़ाता है और आप वो बीटा आलाइन जो है आपके ब्लड स्टीम में जाएगा वहाँ पे एंडोजेनिस हिस्टाडाइन से वो रियक्ट करेगा और कार्णोसीन बढ़ेगा तो कार्णोसीन से आपकी स्टेंग बढ़ेगी पावर दूसरा जो सप्लेमेंट है वो है टोरीन जब भी आप बीटा आलाइन से सप्लेमेंट करते हो तो आपको टोरीन लेना चाहिए क्योंकि यह पाया गया है कि टोरीन के लेवल्स कम होते हैं जब आप बीटा आलाइन से सप्लेमेंट करते हो अपने आपको और टोरीन बहुत ही क्रियेटिन मोनोहाइडरेट सबसे हैमस क्रियेटिन के बहुत सारे मित नित हैं जैसे किड़नी खराब कर देगा कुछ और कुछ और कुछ और अगर आपको existing renal problems है किड़नी प्रॉब्लम्स हैं तो अलग बात है मगर अगर अगर कि किड़नी अनॉर्मल से तो आप अगर दिन का 3 gram creatin monohydrate एक माईने के लिए अगर लेते हो after your workout glucose में मिला कर क्योंकि creatin का delivery के लिए insulin spike बहुत ज़रूरी है तो इसके लिए आपको glucose के साथ उसको पीना पड़ेगा after your workout और जब आप workout करते हो ऐसे भी आपकी glycogen deplete हो जाती है तो glycogen replenish करने में glucose बहुत अच्छा काम करेगा और साथी साथ इंसुलिन spike भी देगा तो glucose का benefit भी मिलेगा और साथी साथ creatin monohydrate बहुत अच्छे से अब्सॉब होगा हमारे skeletal muscle में तो यह तीसरा supplement था चौथा supplement है BCAA अब BCAA जो है वो आपके blood stream में तुरंत अब्सॉब हो जाएगा क्योंकि उसको digest करने की जरूरत नहीं पड़ती वे protein अगर आप लेते हैं तो आपके body में जो protein enzymes होते हैं वो उसको digest करने में जरूरी होते हैं बट लुसीन आइसोलुसीन और वैलिन जिसको वी सी डबले बोलते हैं जनरली 2 is to 1 is to 1 ratio में पाया जाता है इसमें लुसीन टू पार्ट होता है आईसोलुसीन वन पार्ट और वैलिन वन पार्ट अगर आप यह तीनों को मिलाते हैं यह अगर आप यह बीसी डबले दिन का 20 ग्राम अगर लेते हो अलग अलग टाइम पर वर्क आउट के पहले अगर आपने किया तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा मसल गें मिलेगा ओवर पिरियोड ऑफ टाइम तो यह चार सप्लिमेंट जो है यह बहुत ही हल्पुल है स्ट्रेंग्ट इंक्रीस करने में बॉडी की और यह कोई स्टेरोइड नहीं है यह नैच्रल सप्लिमेंट है और क्रियेटिन बोनो हाइडरेट तो बहुत ही लाजवाब है और बीटाल नहीं यह दो जो है इसकी टक्कर का कुछ भी नहीं बट यह सब सिनरजेटिक लिए बीटाल नाइन सुबह को उठते समय डाइग्राम वर्काउट के पहले दो ग्राम टोरीन और डाइग्राम बीटाल नाइन वर्काउट के बाद आप तुरंद बाद ग्लुकोज में क्रियेटिन पाँच ग्राम बीसी डबले पाँच ग्राम इंट्रा वर्काउट बीसी डब किसी डबले कहीं पे भी आपको जब यू फील हंगरी उस टाइम पर आप उसको ले सकते हो तो यह चार सप्लेमेंट्स लेने के बाद आपको बहुत अच्छा फरक पड़ेगा और आपके पी आर जो है वह बढ़ेंगे तो फ्रेंड्स यह आज का वीडियो था नेक्स टाइम किसी दूसरे टॉपिक पर बात करूंगा तब तक के लिए हाव नाइस देए